ऊच्छ को छलिगन को फáriट सेल commitment लिकता हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल सिंह टेक्ट्यूबर में आप सब का स्वागत है सब्सक्राइब कीजिए किजिए मेरे यूट्यूब चैनल सिंहिट टेक्ट्यूबर को और बेल आइकन को दबाएए ताकि आपको मिल सके latest technology वीडियो सबसे पहले तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ यह आप देख सकते हैं यह मेरे laptop की screen है और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप laptop में multi window कैसे open कर सकते हैं जी हाँ friends आप laptop में भी multi window का option इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन friends इसमें आपको एक चीज़ धियान रखनी है कि आपके laptop में windows 10 का operating system डला हो अगर आपके laptop में windows 10 का operating system नहीं है तो आप यह function इस्तमाल नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए friends आपको windows 10 का operating system laptop में होना जरूरी है क्योंकि यह function सिर्फ windows 10 में ही applicable होता है विंडोस 7 में यह function नहीं आता और उससे पहले कि windows में भी यह function नहीं आता तो चलिए friends आज की वीडियो में start करता हूँ आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि मैं एक time पर multi-tasking multi-window कैसे open कर सकता हूँ क्योंकि बहुत से मेरे friends को query है कि यार हमें एक time करना होता है हमें उसको minimize करना पड़ता है हमें फिर दूसरी चीज open करनी है तो इसमें बहुत time consumer में है क्योंकि कई मेरे friends को आदत होती है laptop पर work करना है और उनको साथ में YouTube की भी वीडियो देखनी है तो उनके लिए आज मैं यह best solution लेकर आया हूँ कि आप कैसे अपने laptop screen पर multi-tasking multi-window कर सकते है open जी हाँ friends यह applicable है यह आप कर सकते हैं आपको live यहाँ पर करके दिखाऊंगा तो जह लिए friends आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं YouTube का शौकीन हूँ तो मैं सबसे पहले मैं YouTube पर ही जाऊँगा YouTube पर मैं गया यह देखिए मैंने यहाँ पर इसको maximize किया यहाँ पर मैंने अपना YouTube open किया YouTube मैंने वहाँ पर open कर लिया है देख सकते हैं आप मेरा YouTube open हो चुका है इसके बाद मैं friends क्या करूँगा यहाँ पर एक video select कर लूँगा आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आपकी एक app open हो चुकी है आप देख सकते हैं यहाँ पर आप songs भी कोई सुन सकते हैं कुछ भी आप अपने YouTube पर सब्सक्राइब कर सकते हैं तो इस window को तो आपने minimize करना है क्योंकि यह तो आपकी एक app हो भी यहाँ पर मैं देखिए यहाँ पर इस window को मैं minimize कर रहा हूं यहाँ पर मैं minimize कर दिया मैंने और यहाँ पर suppose मा लिजे मुझे file create करनी है मुझे document बनाना है या मुझे अपने MS Word पर पर वक्षक करना है तो यहाँ पर मैं MS Word अपने open करूँगा यह देख सकते हैं यह मेरा MS Word यहाँ पर टला है स्रेट मेनू में तो यहाँ पर मैं MS Word open कर दूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं जैसी लेटर इसको open करता हूँ sample document तो यह आप देख सकते हैं यह open हो चुका है उसके बाद आपको friends क्या करना है आपको इस window को भी आपको minimize करना है ठीक है friends जैसी आप इसको minimize कर लेंगे तो आपके पास दो windows open हो रखी है background में जैसे आपके phone में दो application open होती है वैसे यह आपके laptop में भी दो background में application चल रही है अब आपको क्या करना है अब आपको दोनों windows को merge करना है ताकि आप एक तरह से आप multi tasking कर सके तो यहाँ पर मैं आपको friends बता दूँ यह multi window आपकी ऐसे काम करेगी कि half screen पर आपको यह दिखेगा और half screen पर आपको दूसरी window दिखेगी तो यहाँ पर मैं आपको करके दिखाता हूं इसके लिए friends आपको क्या करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं विंडोस 10 का यहाँ पर सर्च बार है उसके साथ में talk to quote आना है यहाँ पर यह नहीं जाना आपको यहाँ पर जाना है यह आप देख सकते हैं टास्क व्यू टास्क व्यू आप्शन है यहाँ पर आपको जाना है यह तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा यह देखिए अब वो ऑप्शन खुल गया है दो विंडोस एक मेरा नीचे यूट्यूब है उपर मेरा डॉकुमेंट है तो सपोज मान लीजिए मुझे यूट्यूब को और जिस विंडो को आपको स्नैप लेफ्ट यहाँ पर आप ऑप्शन देखेंगे एक विंडो को आपको लेफ्ट में रखना है और एक विंडो को आपको राइट में रखना है तो इसके लिए आपको एक विंडो को तो आप इसको यहाँ पर राइट क्लिक करना पड़ेगा जैसे ही आप एक विंडो को यहाँ पर मैं यूट्यूब है यहां पर इसको right click करूँगा right click करते ही वो में पूछेगा कि आपको left में रखना है right पर रखना है मुझे यहां पर इसको left पर रखना है Snape Left करूँआ आपर friends अगर आपको Right पे रखना है आपकी ये इच्छा है जहां पर आपको Convenient रहे आप वहाद पर रख सकते हैं आपको Left में रखना है यहां पर मुझे Right पे रखना है या फिर आप Right पे भी रख सकते हैं यहां पर मैं Left में रख रहा हूँ कितना असानी से मैंने आपर अपने laptop में आपको multi window open करके दिखाया, आपको ये window को adjust भी कर सकते हैं, ये देखिए अगर आपको ये है कि मुझे ये screen जादा देखना है, आपको song कम सुनना है, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, ये देखिए ये वाली window automatic resize हो जाएगी, अगर आपको ये करना है कि आपको YouTube जादा खोलनी है, आपको documented work इतना नहीं है, तो ये देखिए, ये मेरा YouTube open हो गया है, बड़ी screen पे आ गया है, और यहाँ पर मेरा MS Word की screen छोटी हो गई है, तो ऐसे ही आप friends किसी भी Windows 10 operating system के laptop में, आप ये multi window open कर सकते हैं, तो यही ता friends, आज की वीडियो में, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद हाई, तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि आने वाले टाइम में, मैं latest technology वीडियो आपके लिए लाता रहाँ, thank you friends, have a nice day.